Everyone good evening and welcome back to my new vlog. शाम के छः बजे का टाइम हो रहा है। मैं आई हूँ छत पे क्योंकि बाहर का जो मौसम है ना वो बहुत बढ़िया हो गया है। बिल्कुल ज़ोरों शोरों से आंधी तूफ़ान वाला मौसम होता है ना वो हो चुका है। शायद आंधी तूफ़ान आने भी वाला है क्योंकि पहाड़ों में तो जो है लगातार बारिशें चल रही है। बिना दो तीन दिन से गर्मी कुछ ज़्यादा ही हो रही थी तो ऐसा होता ही है यहाँ पर कि जैसे दो तीन दिन लगातार बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है ना तो फिर चौथे पाँचवें दिन जो है ना बारिश हो ही जाती है। और मौसम देखिए आप, अगर इसी हिसाब से मौसम रहा ना तो तूफ़ान बहुत ज़बरदस्त आएगा, क्योंकि आजकल ना सबसे पहले आंधी तूफ़ान ही आ रहे हैं और वो बहुत तेज़ आ रहे हैं। ये पूरा जो है ना अंधेरा सा होने लग गया है चारों तरफ, और अभी टाइम ना इतना ज़्यादा हुआ भी नहीं है। और वो देखो, वो आराम से अपना शेरा के साथ खेल रहा है। शेरा को यही चाहिए कि बच्चे उसके साथ बस खेलते रहे। <laughs> मैं तो देखो गिरा देगा वो, <laughs> बैठ गया वो। <laughs>
थोड़ा देर छत में वॉक करने के बाद मैं आ गई हूँ नीचे और आज मुझे ना सब्ज़ी बनानी है। तो आज मटर और मशरूम की सब्ज़ी बनानी थी, तो मैंने मम्मी को छुट्टी दे दी है। मैंने कहा चलो आज आप रहने दो, आज सब्ज़ी मैं ही बना देती हूँ, क्योंकि जब से आए हैं ना तब से मम्मी ही बना रही है। तो यहाँ पर ना तीन पैकेट मशरूम पापा लेकर आए हुए थे, थोड़ी सी मटर लेकर आए थे, तो बस उन्हीं पैकेट से सबसे पहले मैं मशरूम को अलग कर रही हूँ। उसके बाद बाद ना मैं इनको जो है कट करूँगी और उसके बाद मैं इनको वॉश करूँगी। तो बस यहाँ पर मैं करने लगी हूँ मशरूम कट। अच्छा, जो मटर मशरूम की सब्ज़ी है ना वो वंशिका के पापा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं, उनका तरीका बिल्कुल अलग है और उन ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ये वाली सब्ज़ी बनाने के लिए, क्योंकि वो ना प्रेशर कुकर में नहीं बनाते और मैं बनाती हूँ प्रेशर कुकर में, तो बहुत ज़्यादा टाइम फिर नहीं लगता है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं मशरूम कट कर रही थी, इतनी देर में मम्मी जो है ना थोड़ा सा चॉपिंग में मेरी हेल्प करा रही थी। और मशरूम कट करने के बाद मैंने उसको अच्छे से वॉश कर लिया है दो तीन बार और मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ इसको एक अलग प्लेट में। और उसके बाद ना ये मशरूम हम लोग फ्राई करेंगे थोड़े से ऑयल में। तो थोड़े से ऑयल में मशरूम जो फ्राई कर देते हैं ना, तो फिर मशरूम का जो एक अलग सा टेस्ट होता है ना वो जो है हट जाता है। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और उसमें डाला है मस्टर्ड ऑयल और साथ में सारी मशरूम ऐड कर दी है। तो क्या होता है ना कि स्टार्टिंग में जो मशरूम है ये अपना सारा पानी छोड़ देगी और लास्ट में ऐसा होगा कि पानी भी सारा सूख जाएगा। उसके बाद ये मशरूम है ना, इससे ऑयल जो है ना वो सेपरेट हो जाएगा। तो बस इस स्टेज पे हमें यहाँ पर देखिए मशरूम को जो है अलग से प्लेट में निकाल लेना है। और अब हम इसकी जो ग्रेवी है ना उसकी तैयारी करेंगे। मशरूम की ग्रेवी के लिए मैंने दो बड़े प्याज और साथ में लहसुन सारी चीज़ें चॉप कर दी हैं और ये जो है मैं बनाऊंगी प्रेशर कुकर में। तो ऑयल तो बचा हुआ ही था कढ़ाई में, बस उसी को मैंने प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र करना है। और अभी सबसे पहले जो प्याज है ना उसको हम अच्छे से जो है गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। उससे पहले मैं थोड़े से जो खड़े मसाले होते हैं वो ऐड कर रही हूँ, जिसमें मैंने तेज़पत्ता, दालचीनी और एक काली वाली जो इलायची होती है वो ऐड कर दी है। बस यहाँ पर थोड़ा सा जीरा ऐड किया है। उसके बाद जो चॉप्ड किए हुए प्याज थे और लहसुन थे वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी।
और इस तरीके से चॉपर में चॉप करके बनाओ ना तो ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। और मटर मशरूम ना चावल के साथ तो बहुत ही अच्छे जाते हैं मतलब बहुत टेस्टी लगते हैं, लेकिन हम लोग इसको आज जो है रोटी के साथ ही खाने वाले हैं। तो बस जब तक यहाँ पर ये जो प्याज है ना ये गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं, इतनी देर में मैंने जो है ना टमाटर और हरी मिर्च भी चॉप कर ली थी, इसको भी मैंने ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे जो ड्राई मसाला होता है वो। तो ड्राई मसाला वही धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च और साथ में थोड़ा सा गरम मसाला। सारी चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये मसाला तब तक भुनेंगे जब तक इसमें से जो ऑयल है ना वो सेपरेट नहीं हो जाता। और जैसे ही ऑयल दिखने लगेगा अलग से हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। मटर को एक बार मिक्स करेंगे अच्छे से, उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे मशरूम और दोनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आप चाहे ना तो इसमें बिल्कुल यहाँ पर एक ग्लास पानी डालिए, मतलब छोटे वाला जो ग्लास होता है ना वो, और दो तीन सीटी लगा दीजिए, मटर मशरूम की सब्ज़ी बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करूँगी, करीब डेढ़ ग्लास, क्योंकि पापा को ना थोड़ा सा जैसे तरी वाला होता है ना लिक्विड, वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड किया है और बस प्रेशर कुकर का ढक्कन मैं लगा दूँगी और अभी दो से तीन सीटी आने तक इसको मैं पकाऊँगी। तो मैं यहाँ पर सब्ज़ी बना ही रही थी तो आ, मैंने मम्मी को बोला चलो आटा भी मैं ही गूंद लेती हूँ, फिर आप रोटी बना देना बाद में। तो होता है ना साथ के साथ अगर जैसे सब्ज़ी बन रही है उसी टाइम पे अगर आप आटा गूंद लो तो सारी चीज़ें ईजीली हो जाती हैं। तो पहले मैंने किचन का जो काउंटर टॉप है वो थोड़ा सा क्लीन कर लिया है। यहाँ का जो काउंटर टॉप है ना वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, मतलब नोएडा से ये वाला ज़्यादा बड़ा है, तो इसको <laughs> क्लीन करने में थोड़ा सा होती ना मेहनत लगती है, क्योंकि वहाँ छोटा सा है। तो अभी जब मैं वापस नोएडा चली जाऊँगी ना तो फिर मुझे वहाँ का किचन ना छोटा लगने लगता है। तो होता ही है ना ऐसे, एकदम से आदत छूट जाती है ना, फिर घर की चीज़ें थोड़ा सा छोटी लगने लगती है। तो देखिए यहाँ मैंने आटा गूंद के रख लिया था और आटा सेट हो गया था। उसके बाद यहाँ पर मम्मी बना रही है सबके लिए गर्मा गर्म रोटियाँ, क्योंकि ड्यूटी है मम्मी की।
खाना नहीं खाना वेदांश? चलो मटर और मशरूम बनी है, आ जाओ। सब मटर मशरूम खा रहे बेटा, आ जा। चल मंजू एक रोटी खा ले बेटा, एक एक भी नहीं खानी, एक तो खा ले।
ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग। तो हमारी हाउस हेल्पर आ चुकी है और घर की जो है सफाई चल रही है पूरी, मतलब धुलाई चल रही है। मैंने आपको बताया भी था कि हमारे डॉग की वजह से जो है ना डेली जो पूरा चौक है वो धोना होता है। और स्टार्टिंग में ना हाउस हेल्पर ने थोड़ी सी मतलब होते ना थोड़ा सा बदमाशी दिखाते हैं, दो तीन दिन नहीं आई थी, फिर मम्मी ने बोला कि मैं ना चेंज कर दूँगी, वो तब से जो है अपना रेगुलर टाइमिंग पे आने लगी हैं। तो बस यहाँ पर वो अपना धुलाई कर रही है और मम्मी जो है ना शायद नाश्ते की तैयारी कर रही होंगी इस टाइम पे। और बहुत बड़ा एरिया है ना वॉश करने के लिए, तो थोड़ी सी जो है ना दिक्कत होती है।
अभी जो है ना शानवी आई हुई है, आप लोगों को पता ही है तो शानवी के आधे से ज़्यादा काम मम्मी करती है, जैसे कि उसको खाना खिलाना, सुबह उठ के उसको दूध वगैरह देना, क्योंकि वो ना मम्मी के ही हाथ से दूध पीती है, उन्हीं के हाथ से ही खाना खाती है। और मुझे उसने सिर्फ नहलाने वाली ड्यूटी दी हुई है कि बड़ी मम्मा आप मुझे नहलाओगे, बाकी के सारे काम जो है नानी करेगी।
वेदू वेदू गुड मॉर्निंग, उठ जा बेटा, उठो चलो। पता है शानू कब से उठ गई है, उठो चलो जल्दी, मैगी बनाऊंगी मैं आज, उठो जल्दी नाश्ते में, जल्दी जल्दी नहा धो लो चलो।
घर का जो काम है ना वो तो हो चुका है, लेकिन बच्चे सोते रहते हैं ना तो बेड वगैरह ठीक हम लोग बाद में ही करते हैं, जब बच्चे उठ जाते हैं। तो यहाँ पर वेदांश को मैंने इतनी बार उठाया है ना, मतलब कम से कम 20-25 बार इन लोगों को आवाज़ लगानी पड़ती है, तब जाके ये लोग जो है उठते हैं। इन तीनों बच्चों में ना सबसे पहले हमारे घर शानवी उठती है, उसके बाद जो है वेदांश और वंशिका का नंबर आता है। वंशिका तो बहुत ज़्यादा आलसी हो जाती है छुट्टियों में, वो तो मतलब उसको तो अगर आप सोने दोगे ना तो वो साढ़े ग्यारह बारह बजे से पहले जो है उठेगी ही नहीं। तो बस यहाँ पर मैंने जो, जो है बेड की जो चादर होती है ना वो भी आज चेंज कर दी है, क्योंकि बच्चे जो है ना जब से उनके मामा मामी गए हैं ना इसी रूम में जो है वो नाचते कूदते रहते हैं। तो वो बेडशीट इतनी ज़्यादा गंदी हो गई थी ना, वो लाइट कलर की थी, तो सोचा चलो आज इसको चेंज कर देते हैं और वो वाली बेडशीट जो है ना फिर धुल जाएगी। ब्रेकफास्ट के बाद का टाइम है, तो नाश्ते के बाद मतलब एक डेढ़ घंटे बाद हम लोग फ्रूट्स खाते हैं। तो आजकल आपको पता ही है तरबूजे का खरबूजे का सीज़न बहुत है, तो पापा यहाँ पर जो है वो लेकर आए हुए थे। और ये जो शानू है अपनी नानी के कान में पता नहीं क्या क्या बोलती है, मतलब कोई भी शिकायत करनी होती है ना उसे तो मम्मी से ही करती है।
हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। शाम का टाइम हो रहा है, साढ़े सात बज गए और इस व्लॉग को मैंने कल सुबह से स्टार्ट किया हुआ है। ये ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है क्योंकि मैं ना बीच बीच में जो व्लॉग है ना उसको मतलब कंटिन्यू कर ही नहीं पा रही हूँ। और अभी जो है ना, और मम्मी गए थे अपने ताई जी के यहाँ उनसे मिलने के लिए और बस घर आए अभी अभी। और यहाँ पर देखिए, पर ये सारे के सारे बच्चे जो है ना अपना मूवी देख रहे हैं, ब्रह्मास्त्र लगाई हुई है और साथ में चिप्स कर रहे हैं एंजॉय। वो बैठी है शानवी, वंशिका, ये है वेदांश और ये है समृद्धि।
ये पता क्या कितने गंदे है।
इसके बारे में आप लोग पूछ रहे थे कि ये लड़की कौन है, तो ये मेरे कजन ब्रदर है ना, उनकी लड़की है।
हम लोग पार्टी कर रहे मम्मी मम्मी मेरे को मेरे को केबीसी करना है।
और क्या कर रहे हो यहाँ पर? पार्टी कर रहे हो?
ये तीनों ये तीनों खा रहे चिप्स और ये शानू मुझे नहीं दे रही है। और ये फिर यूं करके उसके उससे चिढ़ा रहे, फिर ये
दे दो भाई को भी दो। नहीं नहीं देगी, शानू गुड गर्ल है, देखो दे देती है, वेरी गुड।
उसको नहीं दे रही वो।
इनको एंजॉय करने देते हैं इनकी मूवी। हम लोग चलते हैं बाहर, अभी करेंगे डिनर की तैयारी। और, और मम्मी ने ना यहाँ पर ये गोभी निकाल के रखी हुई है, तो आज जो है ना रात को आलू गोभी की सब्जी बनने वाली है। और यहाँ पर ना नानी की ड्यूटी लगी हुई है शानू को खाना खिलाने के लिए, और शानू है ना बिल्कुल नहीं खा रही है ना।
जल्दी खा लो और कल तो शानू की मम्मा आ जाएगी। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? और सुबह कौन नहलाएगा शानवी को? मैं नहलाऊँगी। हाँ? और खाना खाने के बाद ना यहाँ वंशिका और वेदांश खेल रहे शेरू के साथ।
वेदांश ऐसे मत कर।
वेदांश, आराम से बेटा। वो अपने आप दे देगा। तुम अगर बैठोगे ना, बोलोगे कि हम नहीं खेल रहे, वो खुद से ला के देगा। ऐसे खींचो मत। अभी बोलो हम नहीं खेल रहे।
हम नहीं खेल रहे।
दो, दो बोलो। खुद छोड़ देगा वो। हाँ प्यार से ऐसे छीनना है ऐसे। देख, छोड़ दिया उसने। देख, छोड़ा ना जानबूझ के। फेंको, फेंक वंशिका।
मैं नहीं खेल रही हम नहीं खेल रहे।
चलो। यहाँ पर बच्चों की फरमाइश थी कि उनको पीना था नानी के हाथ का मैंगो शेक। तो बस नानी लग गई है यहाँ पर मैंगो शेक बनाने में। अच्छा वेदांश को घर में देती हूँ ना तो बहुत मुश्किल से पीता है और यहाँ पर मम्मी के हाथ का बड़े अच्छे से पी रहा है। क्या क्या डालती है मम्मी पता नहीं। क्या डालती हो आप ऐसा?
कुछ नहीं बस चीनी वगैरह यही।
उगेरा क्या होता है मम्मी? उगेरा नया है कुछ? <laughs> तो मैं
वही है बस आ, वही आम दूध और वो अभी पहले उसको ही थोड़ा सा ही डाल देता।
अच्छा उसको वही होता है ना, बच्चे अपने घर में तो नहीं पीते, लेकिन और कहीं उन्हें मिल जाए ना तो पी लेते।
लो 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 दूध तेरी पसंद का।
जल्दी पियो। वेदांश, नानी के हाथ का मैंगो शेक ज़्यादा ही पसंद आ गया ना।
हाँ बहुत ठंडा है।
भगवान
नानी ने पूरे इंतज़ाम रखे बच्चों के लिए, स्ट्रॉ भी रखा है। कैसा हो रहा है? शानू, कैसा हो रहा है? यम्मी। अच्छा पियो पियो, गिराना मत, P low P low P low. सो रहे अंदर है। तो भाई इसने तो मैंगो शेक इतनी स्पीड में पिया है ना कि इतनी स्पीड में ना ये घर में कभी नहीं पीता है। यहाँ इसको पता नहीं क्या अच्छा लग रहा है।
पता नहीं मैंगो में मैंगो के ना पीसेस नहीं आ रहे।
अच्छा तूने पी लिया ना, बहुत अच्छी बात है वेरी गुड तो बस अब इनका जो है डिनर भी हो गया, मैंगो शेक भी पी लिया है, दस भी बज चुके हैं, बस अब हम लोग करेंगे सोने की तैयारी। और भाई अब फाइनली जाके ना मैं इस वाले वीडियो का एंड करूँगी। कल से व्लॉग स्टार्ट है तो फाइनली अब रात को हम इसका एंड करेंगे, लेकिन उससे पहले आपके एक दो चीज़ों के मैं जवाब देना चाहती हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि दी आप नोएडा कब जा रहे हो, तो बहुत जल्दी मैं नोएडा जा रही हूँ, आपको पता लग जाएगा।
एक दो दिन के अंदर जो है मैं नोएडा वापस चली जाऊँगी। दूसरा ये था कि दीदी वहाँ पर मतलब मेरे हस्बैंड वो कैसे मैनेज कर रहे हैं तो खाना वाना बनाना उन्हें आता है तो वो अच्छे से मैनेज कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा दिन के लिए मैं भी नहीं आई हूँ मतलब दो हफ़्ते ही हुए हैं मुझे यहाँ पर तो मैं भी चली जाऊँगी। और तीसरी चीज़ ये है कि अभी जब मैं शिल्पी के घर गई थी तो बहुत सारे कमेंट्स आए कि शिल्पी के घर में एसी नहीं लगा है और आप इसीलिए वहाँ पर नहीं रुके और ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात तो कि शिल्पी के घर एसी लगा हुआ है, लेकिन वो शिल्पी के रूम पे नहीं लगा है, उनकी जो मदर इन लॉ है, उनके रूम पे एसी लगा हुआ है और हम लोग वहीं सो रहे थे। और एक कमेंट ये भी आया था कि मतलब आप इसीलिए नहीं रुके उनके यहाँ क्योंकि उनके यहाँ एसी नहीं था। तो देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहाँ भी एसी कोई बहुत पहले से नहीं लगा है और बचपन से हमारे यहाँ एसी नहीं है। ये चीज़ें तो वो जो है ना टाइम के साथ लगती है, हमने वो दिन देखे हुए हैं और हम लोगों को पता है कि बिना एसी के, बिना कूलर के भी रहा जा सकता है और हम रहे भी हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि शिल्पी के यहाँ एसी नहीं था तो मैं इसलिए वहाँ पर नहीं रही, शिल्पी के यहाँ एसी है। बाकी शानू से पूछो, शानू आपके घर एसी लगा है ना?
हाँ।
कहाँ पर लगा है बेटा?
दादी के कमरे में लगा हुआ है और उससे बहुत ठंडा हो जाता है।
हाँ। बहुत ठंडी है। तो आप देखो, बच्चा तो झूठ नहीं बोलेगा ना, अगर आपको लग रहा होगा।
बहुत गर्म हो
और ये सब, और पता क्या होता है, ये सफ़ाई मुझे देनी नहीं थी, लेकिन कुछ लोगों के इतने मतलब ऐसे गंदे कमेंट्स आते हैं ना कि ना देख के ना बड़ा मेरे को दुख होता है कि मतलब अगर किसी का घर छोटा है तो आप कुछ भी मतलब सोच लेते हो।
बच्चे बन के सच्चे। बहुत बर्फ़ की तरह देता है।
मैं क्या ही बोलूँ, इससे ज़्यादा मुझे नहीं बोलना है क्योंकि मैं कोई बहुत ज़्यादा शो ऑफ़ नहीं करना चाहती हूँ कुछ भी। और जहाँ तक रही शिल्पी के घर की बात तो इसका जवाब ना मैं आपको मतलब उन लोगों को फ्यूचर में दूँगी और बहुत अच्छा जवाब मिलेगा उनको। इसीलिए किसी की मतलब अभी वो जिस उसमें रह रहे हैं, ये सोच के, ये देख के आप लोग ये मत सोचिए कि हाय शिल्पी कैसी जगह रह रही है या क्या है। मतलब मैं आपको अभी कुछ नहीं बोल सकती, वो ना वक्त आने पे मैं जवाब दूँगी, उससे ज़्यादा मैं कुछ बोलना नहीं चाहती हूँ। तो बस यही बात है। तो हम लोगों को बिना एसी कूलर की आदत भी है, तो हम लोग हर जगह मैनेज हो जाते हैं। शिल्पी के घर ना रहने का रीज़न यही था कि मेरा मन नहीं लग रहा था। ये भी था कि दो दिन में तो शिल्पी ने आ ही जाना है, अब कल वो आ ही रही है, तो ये भी था अगर उसका ये रहता कि चलो वो नहीं आएगी तो मैं दो तीन दिन और रुक जाती, लेकिन वही है ना, बहन से मिलने का मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा था तो मैं चली गई और फिर वहाँ जाके मुझे बोरियत सी आने लग गई थी, तो फिर मैं वापस भी आ गई। तो बस यही रीज़न था। बाकी इतना ही मुझे आप लोगों से कहना था। और जो ये छोटी सोच रखते हैं ना कि उनके घर एसी नहीं है, उनका घर ऐसा है, उनका घर वैसा है, तो प्लीज़ मैं उनको बोलूँगी स्पेशली कि आप लोगों को नहीं रहना वहाँ पर, वो बहुत खुशी से रहती है। तो आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि वो कैसे रह रही है, वो एसी में रह रही है, वो बिना एसी में रह रही है। ज़ीरो से ही शुरुआत करते तो ये चीज़ है। बाकी अगर मैं उसका एक्सप्लेन करने लगूँ ना शिल्पी का, तो बात कहाँ से कहाँ जाएगी, मतलब आप लोग सोच भी नहीं सकते कि उसके पास क्या क्या चीज़ें हैं। तो वही है ना, फिर वो शो ऑफ करने वाली बातें हो जाएगी और वो मैं चाहती नहीं हूँ। और इन चीज़ों का जवाब देना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे ऐसे, और ना जब लोग बहुत ज़्यादा दिमाग खाते हैं ना आपका इन चीज़ों को लेके, तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कुछ लोगों के लिए जवाब दिया है।
तो चलिए फ़िलहाल जो है इस वाले वीडियो का यहीं पर एंड करते हैं। ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye, take care and good night. Good night, good night कर दो।
Good night.
Good night, bye, शुभ रात्रि।
Hindi में Hindi में अच्छी रात। नहीं अच्छी रात।
<laughs> शुभ रात्रि बेटा, शुभ रात्रि बोलते हैं, शुभ रात्रि।
शुभ रात।
<laughs> चलिए बाय।